सभी भक्तों को प्यार भरा नमस्कार। Siddh Baba चैनल में आप सभी का स्वागत है। भक्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 21 जून को पड़ने वाले सूर्य ग्रहण के बारे में विशेष सूचना। पहली बात तो ये कि यह इस साल का पहला सूर्य ग्रहण है और काफ़ी लंबी अवधि के लिए यह सूर्य ग्रहण पड़ने वाला है। करीब करीब तीन घंटे पच्चीस मिनट का यह सूर्य ग्रहण होगा और जो सुबह दस बजकर सत्रह मिनट से शुरू होकर दो बजकर दो मिनट तक, दस बजकर सत्रह मिनट से शुरू होगा और दो बजकर दो मिनट तक इस ग्रहण का काल रहेगा। तो इसका जो सूतक है वो रात को ही लग जाएगा। तो सूतक काल में जो है आप अपने पूजा के मंदिर के सभी कपाट बंद कर देंगे या उसको मंदिर को अगर छोटा मंदिर है तो किसी कपड़े से ढक देंगे, ठीक है। साथ ही खाने पीने की जो चीज़ें हैं अगर फ्रिज में रखते हो तो भी ढक के रखें, उसमें कुछ पत्ते तुलसी दल के डाल दें। अगर बाहर रखते हैं तो किसी सूती कपड़े से या छलनी से ढक दें और उसमें भी तुलसी के पत्ते कुछ डाल दें। कोई भी खाने पीने का सामान आप खुला ना रखें क्योंकि उसमें दोष फैलता है और वह खाना जो है स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता ज्योतिष मार्गदर्शन के हिसाब से। मैं आपको जो बताना चाहता हूँ, मैं यही बताना चाहता हूँ कि यह जो ग्रहण है कुछ राशियों के लिए शुभ है और कुछ के लिए अशुभ। तो आप उस बात पर ना ध्यान देकर कि ये किन के लिए शुभ है और किन के लिए अशुभ, आप इस बात पर ध्यान दें कि हमें इसके लिए उपाय क्या करना है। सबसे पहली बात तो ये है कि ग्रहण काल में चाहे कोई सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण हो, यह हमारी सनातन धर्म की मान्यताओं के हिसाब से भी और हमारे तंत्र मंत्र मार्गदर्शन के हिसाब से भी हमने पहले भी देखा है और ये पौराणिक बातें हैं कि और साधनाएँ भी जो होती हैं इसी अवधि में होती हैं। तो हमें इस बात पर ध्यान ना दे के कि हमें क्या नुकसान होगा, हमें इस बात पर ध्यान देना है कि हमें फ़ायदा क्या होगा। तो यह जो पीरियड है तीन घंटे सवा तीन घंटे का जो पीरियड, चार घंटे का पीरियड है ग्रहण का, हमें इसका पूरा उपयोग करना है। सदुपयोग कैसे करना है? आप इसमें अपनी कोई भी इष्ट साधना कर सकते हो, किसी भी इष्ट देव की, गणेश जी की, शंकर भगवान की, हनुमान जी की, माता महामाई की, दुर्गा माता की, जिस भी देवी देवता की आप पूजा अर्चना करते हैं उनका कोई बीज मंत्र जो आप जपते हैं, अगर कोई आप शाबरी मंत्र आप जपते हैं तो उस मंत्र का जाप आप आज सिद्ध कर सकते हैं। जो मंत्र आप नवरात्रों में, होली की अवधि पर, दिवाली पर, ऐसे त्योहारों पर जो आप मंत्र सिद्ध करते हैं, ग्रहण काल पर भी आपको उसी तरीके का पुण्य फल मिलता है। तो आप क्यों ना यह काम करें, बजाय आप इस बात पर ध्यान देकर कि नकारात्मक ऊर्जा का सर्जन हो और आप बेवजह जो है उस चीज़ को लेकर बैठें। मैं कहता हूँ कि आप जो है ईश साधना करो, अपना बीज मंत्र लो, एक कटोरी लो, रुद्राक्ष की माला लो या मूँगे की माला लो या हकीक की माला लो या स्फटिक की माला लो, जो भी जैसा मंत्र है, तुलसी की माला लो। अगर आपका मंत्र जो है तुलसी की माला के लिए है, जैसे हरे कृष्ण का आप जाप करते हैं तो आप तुलसी की माला लीजिए। अगर आप शंकर भगवान का या किसी रुद्र शक्ति का जाप करते हैं तो आप जो है रुद्राक्ष की माला लीजिए। अगर आप हनुमान जी की या दुर्गा माता की पूजा करते हैं तो आप उनका कोई बीज मंत्र है तो आप जो है मूँगे की माला लीजिए। इसी तरीके से आपको पहले पता होगा कि आप कौन सा मंत्र किस माला से जपते हैं, उसी प्रकार जो है आप मंत्र का जाप करें। दूसरी बात ये कि आप जो है एक कटोरी जल लें, उसमें थोड़ा सा गंगा जल डाल लें, हो सके तो बड़ा कटोरा लें ताकि उसमें आपकी माला आराम से घूम सके। ठीक है, सीधे हाथ में माला लें और पहली माला सीधे सीधे जपें, उसके बाद माला को घुमा लें, फिर उसके बाद उल्टी माला उसको जपें। इस तरीके से एक बार माला सीधी और एक बार माला उल्टी, इस तरीके से जाप करें और पानी के कटोरे में आपकी माला डूबी रहनी चाहिए। इस तरीके से जाप करें, आपको अति शुभ फल की प्राप्ति होगी। जय बाबा की, जय गुरु महाराज। आप।